बच्चों, कल हम लोगों ने शब्द विचार शुरू किया था और जिसमें हम लोगों ने शब्द किसे कहते हैं और शब्द बहुत असंख्य हैं और उनका वर्गीकरण चार आधार पर किया गया है, जिसमें हम लोगों ने उत्पत्ति के आधार पर वर्गीकरण को हम लोगों ने पढ़ा था। तो आज हम लोग उसके आगे रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर और प्रयोग के आधार पर शब्द का वर्गीकरण जो किया गया है उसे पढ़ेंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं शब्द की व्युत्पत्ति का आधार जो है वो आज हम लोग जो पढ़ेंगे उस वह है दूसरा आधार रचना के आधार पर। तो रचना के आधार पर जो शब्द का वर्गीकरण किया गया है और बच्चों, यदि आप हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को ध्यानपूर्वक देखें तो आपको यह ज्ञात होगा कि कुछ शब्द ऐसे भी हैं जिनके और खंड टुकड़े नहीं किए जा सकते और कुछ शब्द दो शब्दों या शब्दांशों के योग से बने हैं और कुछ तो ऐसे हैं कि जिस अर्थ में वे प्रयोग किए जाते हैं उनका शाब्दिक अर्थ वह नहीं होता। तो आइए देखें बनावट के आधार पर या रचना के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण कैसे किया कैसे किया गया है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि रचना के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण तीन तरह से किया गया है, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। तो ये है रचना के आधार पर या बनावट के आधार पर। तो इसमें जो है सबसे पहले हम लोग रूढ़ शब्द देखेंगे। तो रूढ़ शब्द के अंतर्गत है ऐसे शब्द जो परंपरा से विशेष अर्थ देते चले आ रहे हैं, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। इनके खंडों के अर्थ नहीं होते, जैसे मेज, दीवार, जूता, पलंग, आदमी, लड़का, दुकान आदि। और ये जो है रूढ़ शब्द कहलाते हैं। तो जिन शब्दों के टुकड़े करने पर कोई सार्थक खंड प्राप्त नहीं होते वे रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे रोटी, थैला, और दिन, कल आदि और ये सब जो है वो अर्थहीन खंड है। जैसे रो प्लस टी, थ प्लस ला, दि प्लस न और क प्लस ल अर्थहीन खंड है। तो ये रूढ़ शब्द हैं जो परंपरा से यानी कि प्रयोग करते करते ये प्रचलित हो गए हैं और लोग इनका प्रयोग करने लगे हैं। तो इस तरह से ये शब्द रूढ़ शब्द कहलाते हैं। अब इसमें दूसरा है यौगिक शब्द। यौगिक शब्द ऐसे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनते हैं, यौगिक शब्द कहलाते हैं। योग का मतलब ही है जुड़ना, तो इसलिए यौगिक का अर्थ है जुड़ा हुआ। अतः जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के योग से बनते हैं वे यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे पाठशाला, पाठ प्लस शाला, राष्ट्रपति, राष्ट्र प्लस पति और निम्नलिखित, निम्न प्लस लिखित आदि। तो ये शब्द यौगिक शब्द हैं। इसमें दो या दो से अधिक शब्दों को मिलाकर शब्द बनाया जाता है। और इसमें इसके बाद हम लोग देखेंगे यहाँ पे कि योग रूढ़ शब्द क्या होते हैं, इसमें कौन से शब्द आते हैं। तो योग रूढ़ शब्द जिन यौगिक शब्दों का प्रयोग किसी विशेष अर्थ में किया जाता है उन्हें योग रूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे नीलकंठ, यह शब्द नील प्लस कंठ शब्दों से बना है और इसका विशेष अर्थ है नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिव। दशानन, दश प्लस आनन अर्थात रावण। दस है मुख जिसका, आनन मतलब मुख होता है और दश का मतलब होता है दस, और दस जिनके मुख हैं अर्थात रावण। त्रिलोचन, त्रिलोचन त्रि प्लस लोचन अर्थात शिव। पीताम्बर, पीत प्लस अंबर अर्थात विष्णु। वीणा पाणी, वीणा अर्थ वीणा प्लस पाणी अर्थात सरस्वती। वीणा वाद्य यंत्र होता है और पाणी जो है वो हाथ को कहते हैं। तो जिनके हाथ में वीणा होती है अर्थात वो सरस्वती देवी की पहचान है, तो वो सरस्वती हैं। तो इस तरह से योग रूढ़ शब्द जुड़ा हुआ विशेष अर्थ में प्रचलित, जो शब्द अपने शाब्दिक अर्थ को छोड़कर शाब्दिक अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ में प्रचलित हो गए हों, वे योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। ये शब्द भी दो या दो से अधिक शब्दों या शब्दांशों के योग से बनते हैं। जैसे योग रूढ़ शब्द है, जिसका शाब्दिक अर्थ दिया गया है, फिर विशेष अर्थ दिया गया है। जैसे चारपाई तो चारपाई चार पैरों वाली, पाई कहते हैं पैर को, और चार मतलब चार पैरों वाली, और इसका विशेष अर्थ है खाट। खाट यानी खटिया भी बहुत लोग बोलते हैं, खाट भी बोलते हैं। और दूसरा है पंकज, पंक प्लस ज, पंकज, जो कीचड़ में उत्पन्न हुआ हो, अर्थात इसका विशेष अर्थ है कमल। तो ये जो है वो इस तरह से प्रयोग के आधार पर ये प्रचलित हो गए हैं ये शब्द। तो यहाँ पर ये दो शब्दों के माध्यम से योग रूढ़ शब्द को समझाने की कोशिश की गई है। तो इससे ये पता चलता है कि ये जो शाब्दिक अर्थ है वो न होकर कुछ अन्य अर्थ इसका निकलता है। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे प्रयोग के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण। तो प्रयोग के आधार पर शब्द का वर्गीकरण इस प्रकार है: विकारी शब्द और अविकारी शब्द। और हमारा शरीर विभिन्न अंगों से मिलकर बना है, परंतु प्रत्येक अंग का काम अलग-अलग है। जैसे बीमार दिमाग जो है वो सोचने समझने का कार्य करता है, आँखें देखने का कार्य करती हैं और नाक से हम सांस लेते हैं, मुख से हम खाते एवं बोलते हैं और कानों से हम सुनते हैं। इसी प्रकार भाषा भी विभिन्न शब्दों के योग से बनती है, परंतु इन शब्दों का अपना अपना कार्य होता है। अतः भाषा में प्रयोग के आधार पर शब्दों को निम्न दो वर्गों में बांटा गया है। तो प्रयोग के आधार पर शब्द का वर्गीकरण दो प्रकार से किया गया है। पहला है विकारी शब्द और दूसरा है अविकारी शब्द। विकारी शब्द वे ऐसे शब्द होते हैं जो लिंग, वचन, कारक, काल आदि के कारण बदल जाते हैं, इसलिए विकारी कहलाते हैं। विकार का अर्थ है परिवर्तन। अतः वे शब्द जो भाषा में प्रयोग किए जाने पर लिंग, वचन, कारक आदि के कारण अपना रूप बदल लेते हैं, वे विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे लिंग परिवर्तन, लड़का से लड़की, और वचन परिवर्तन, लड़का, लड़के और कारक प्रयोग, लड़के ने और लड़कों ने। तो विकारी शब्दों से के निम्नलिखित चार भेद हैं। तो विकारी शब्द जैसे सर्वनाम, संज्ञा, विकारी शब्द, विशेषण और क्रिया। तो इनका जो है आगे हम लोग वर्णन देखेंगे और अभी हम लोग दूसरा भेद देखेंगे अविकारी शब्द, यानी कि प्रयोग के आधार पर जो दूसरा प्रकार है वो है अविकारी शब्द। अविकारी जो है अ प्लस विकारी, और अ जो है वो न के अर्थ में प्रयोग होता है, अर्थात परिवर्तन न हो जिसमें। जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात जो सदैव एक से रहते हैं, वे अविकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे धीरे धीरे, और, वाह, जो, जैसा, वैसा आदि। तो राम धीरे धीरे चलता है, सीता धीरे धीरे चलती है और लिंग परिवर्तन का कोई प्रभाव यहाँ पर नहीं हुआ है। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, राम पुल्लिंग है और सीता स्त्रीलिंग है, लेकिन दोनों में ही धीरे धीरे शब्द का प्रयोग हुआ है। इसमें लिंग के अनुसार कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है, तो इसलिए ये अविकारी शब्द का उदाहरण है। तो संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया, विशेषण और क्रिया, ये चार विकारी शब्द होते हैं और इसके आधार पर शब्द बनते हैं। और दूसरा अविकारी शब्द जो लिंग, वचन, काल, कारक के कारण नहीं बदलते, अविकारी शब्द कहलाते हैं। और क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, ये चार अविकारी शब्दों के प्रकार हैं। और भीतर यानी क्रिया विशेषण, बिना, संबंध बोधक और समुच्चय बोधक, हाय, विस्मयादि बोधक आदि शब्द हैं। इनका रूप सदा एक जैसा रहता है, ये अविकारी हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि विकारी और अविकारी ये दो शब्द हैं। हाँ, यहाँ पे लड़का ध्यानपूर्वक सुनता है और लड़के ध्यानपूर्वक सुनते हैं। तो यहाँ पर सुन, लड़का और लड़के, ये लड़का शब्द जो है वो एक वचन है और लड़के शब्द बहुवचन है। तो यहाँ पे दोनों में ही लड़का भी ध्यानपूर्वक सुनता है और लड़के ध्यानपूर्वक सुनते हैं। तो यहाँ पे दोनों ही वचन में ध्यानपूर्वक शब्द का ही प्रयोग किया गया है। तो यहाँ वचन परिवर्तन का कोई प्रभाव नहीं हुआ है, कोई बदला नहीं है, शब्द वही का वही है। अब यहाँ पे तीसरा उदाहरण देखते हैं कारक के अनुसार। तो लड़कों ने लगातार खेल खेला और लड़कों ने लगातार खेल खेला और लड़कों को लगातार खेलने दो। तो यहाँ पे ने और को ये कारक चिन्ह है और यहाँ पे कारक के अनुसार भी, कारक बदलने से भी कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, उसका कोई प्रभाव नहीं हुआ है। तो इस प्रकार अविकारी शब्दों के भी चार भेद हुए। समुच्चय बोधक, क्रिया विशेषण, अविकारी शब्द हैं ये, क्रिया विशेषण, विस्मयादि बोधक और संबंध बोधक। तो इस तरह से और ये इसके बारे में हम लोग विस्तृत रूप से आगे अध्याय में पढ़ेंगे। और अब हम लोग चौथा भेद देखेंगे वर्गीकरण शब्द का, जो अर्थ के आधार पर किया गया है। तो अर्थ के आधार पर जो भेद किए गए हैं वो है सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। भाषा में वैसे तो हर शब्द का अर्थ होता है। सार्थक शब्दों से ही भाषा की रचना होती है, किंतु भाषा को रोचक रूप देने के लिए बोलचाल की भाषा में कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग भी होता है जिनका कोई अर्थ नहीं होता। जैसे डंडा वंडा, पानी वानी, चाय शाय, कॉफ़ी शॉपी, इस तरह से जो है वो शब्द प्रयोग होते हैं लेकिन उनका कोई अर्थ नहीं होता। बर्गर वर्गर, तो ये बोलने का एक तरीका है और बोलचाल की भाषा में इसका प्रयोग होता है। तो यहाँ पे हम लोग अर्थ के आधार पर दो भेद देखेंगे, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। सार्थक शब्द जिन शब्दों का कुछ न कुछ अर्थ निकलता है वे सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे कार्य, सूर्य, क्षमा आदि।
और निरर्थक शब्द जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता, निरर्थक शब्द कहलाते हैं। ये शब्द सार्थक शब्दों के पीछे लगकर उनका अर्थ विस्तार करते हैं, यानी उसका अर्थ बढ़ाते हैं। अब है यहाँ पे जैसे पानी वानी लाना ज़रा, तो यहाँ पे पानी वानी और बहुत सोलिए, अब कुछ पढ़ वढ़ लो, तो पढ़ वढ़, यहाँ पे ये जो है वो निरर्थक शब्द है वढ़, पढ़ वढ़। वास्तव में भाषा तो सार्थक शब्दों से ही बनती है। ये सार्थक शब्द अनेक अर्थों में प्रयोग किए जाते हैं। आप भी कभी-कभी ऐसे शब्दों का प्रयोग करते होंगे कि आपका अर्थ कुछ और होता है तथा दूसरा व्यक्ति उसे किसी अन्य अर्थ में ले लेता है। आप एक शब्द के लिए अनेक शब्दों का प्रयोग करते होंगे। उसी, इसी को आधार मानकर सार्थक शब्दों के निम्नलिखित भेद किए जाते हैं। तो सार्थक शब्द के भेद जो है वो एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थी या पर्यायवाची शब्द और विपरीतार्थक या विलोम शब्द। तो ये जो है वो सार्थक शब्द के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से शब्द इसमें आते हैं। जैसे सबसे पहले हम लोग देखेंगे एकार्थी शब्द। तो एकार्थी शब्द अर्थात जिन शब्दों का केवल एक निश्चित अर्थ में होता है, जिनका केवल जो है एक निश्चित अर्थ होता है, एकार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे <clears throat> हंस, जैसे हरा, गंगा, समुद्र, पहाड़ आदि। तो इस तरह से यहाँ पे हरा, गंगा, समुद्र, पहाड़ आदि ये एकार्थी शब्द हैं। और इसमें जो है वो अर्चना यहाँ पे शब्द है, उसका अर्थ है पूजा। और शब्द इसी तरह से और भी शब्द दिए हैं, जैसे अनुनय अर्थात प्रार्थना, पुत्र बेटा, उत्तम श्रेष्ठ, अनुराग प्रेम, अहंकार घमंड, आखेट शिकार, प्रतीक्षा इंतजार। तो इस तरह से ये शब्द हैं जो एकार्थी शब्द कहलाते हैं और इसी तरह के और भी बहुत सारे शब्द हैं। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर अनेकार्थी शब्द।
अनेकार्थी जैसा कि शब्द से ही समझ में आ रहा है, जिसके अनेक अर्थ हो तो एक से अधिक अर्थ देने वाले शब्दों को अनेकार्थी शब्द कहते हैं। और हिंदी भाषा में ऐसे भी शब्द हैं जिनके एक से अधिक अर्थ निकलते हैं। जैसे कनक। कनक का अर्थ होता है गेहूँ, सोना और धतूरा। ये तीन अर्थ होते हैं कनक के। अब है अर्थ। अर्थ शब्द का एक अर्थ होता है मतलब। अर्थ का अर्थ हो, मतलब होता है धन। और तीसरा इसका अर्थ है प्रयोजन। तो ये जो है अनेकार्थी शब्द हैं अर्थ मतलब धन और प्रयोजन। अब है जैसे वर्ण। वर्ण मतलब रंग के लिए भी प्रयोग होता है, अक्षर के लिए भी प्रयोग होता है और जाति के लिए भी, कि निम्न वर्ण का, उच्च वर्ण का, तो ये जाति के लिए भी इसका प्रयोग होता है। तो इस तरह से एकार्थी और अनेकार्थी ये दो शब्द, दो तरह के शब्द होते हैं। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि अनेकार्थक शब्द का कुछ उदाहरण हम लोग देखेंगे, जिसमें पहला है अंक। अंक का अर्थ कई होता है, जैसे गोद, संख्या और नाटक के अंक। अब है यहाँ पे अंबर। अंबर का अर्थ है आकाश, वस्त्र और एक सुगंधित खनिज पदार्थ। और अक्षर यानी कि ब्रह्मा, वर्ण, शब्द और सत्य। उत्तर, उत्तर का भी कई है, जैसे दिशा, जवाब, बाद का और अतीत। उत्तर मतलब बाद का। अब है यहाँ पे कर। कर का भी कई अर्थ होता है, जैसे हाथ, किरण, सूंड और टैक्स, जो कर लगाया जाता है कई चीज़ों पे। तो ये जो है ये अनेकार्थक शब्द हैं। और इसके बाद है गुण। कनक हम लोग देख चुके हैं और गुण हम लोग देखेंगे। तो इसमें गुरु का यहाँ पे जो है वो गुरु शब्द का कई अर्थ होता है, जैसे गुरु मतलब बड़ा, भारी, पूज्य और उस्ताद। और इसी तरह से घट का भी कई अर्थ है, घड़ा, मन और शरीर, घट।
तो यहाँ पे कई उदाहरण इसके दिए गए हैं, जिससे कि हम अनेकार्थी शब्दों को समझ सकते हैं। तो इसमें अब हम लोग देखेंगे कि इस अनेकार्थी शब्दों के बाद आ, कुछ हम लोग समानार्थी शब्द के बारे में पढ़ेंगे। समानार समानार्थी अर्थात पर्यायवाची शब्द। तो हिंदी भाषा में ऐसे अनेक शब्द हैं जो समान अर्थ देते हैं। ये समानार्थी अथवा पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। पर्याय का अर्थ है दूसरा, अर्थात उसी वस्तु या प्रयोजन के लिए दूसरा शब्द। और पर्यायवाची शब्दों का अर्थ लगभग समान होता है, जैसे पंकज, जलज, सरोज, ये कमल के पर्यायवाची शब्द हैं जिनका अर्थ इस प्रकार है। जैसे पंकज अर्थात कीचड़ में उत्पन्न, जलज अर्थात जल में उत्पन्न, और सरोज सर सरह प्लस ज तालाब में उत्पन्न। तो कमल के लिए तीनों पर ये तीनों पर्यायवाची हैं कमल के। तीनों का अर्थ एक ही है और इसीलिए ये समानार्थी शब्द कहलाते हैं। तो पर्यायवाची या समानार्थी शब्द हम लोग यहाँ पे कुछ उदाहरण देखेंगे। तो इसमें सबसे पहले दिया हुआ है अग्नि। तो अग्नि का समानार्थक शब्द है आग, पावक, वहनी और अनल। इसी तरह से है अनुपम, अद्वितीय, अनोखा, अपूर्व और निराला। तो ये अनुपम शब्द के कई समानार्थक शब्द हैं जो पर्यायवाची जिन्हें हम कहते हैं। अब है अश्व। अश्व मतलब घोड़ा, तुरंग, बाजी और घोटक। तो ये अश्व यानी घोड़े का पर्यायवाची है। आकाश, आकाश यानी कि नभ, गगन, आसमान और अंबर। तो इस तरह से ये कई पर्यायवाची शब्दों का उदाहरण हम लोगों ने यहाँ पर देखा। तो जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं उन्हें पर्यायवाची शब्द कहते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पे बहुत और भी हैं, जैसे जल है तो जल को हम लोग नीर भी कहते हैं, सलिल भी कहते हैं और जीवन और वारी भी कहा जाता है। तो इस तरह से पर्यायवाची और समानार्थक शब्द हैं। बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं। तो इसमें जो है हम लोग अब देखेंगे कि इसके अतिरिक्त कुछ अन्य प्रकार के शब्द भी होते हैं जिनके उदाहरण यहाँ दिए जा रहे हैं। जैसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि जिन शब्दों को के लिए हम अनेक शब्द का प्रयोग करते हैं वहाँ पर उसे हम एक शब्द में कैसे कहेंगे। जैसे जिसे टाला ना जा सके, तो जिसे टाला ना जा सके इसके लिए हम लोग एक शब्द प्रयोग करेंगे अटल, जो टले न, अटल। और दूसरा शब्द है जिसके आने की कोई तिथि न हो, तो इसके लिए एक शब्द प्रयोग करेंगे अतिथि। और जिसका वर्णन न किया जा सके तो इसके लिए प्रयोग करेंगे अवर्णनीय, अर्थात जिसका वर्णन न हो सके। और भीतर की बात जानने वाला, इसके लिए एक शब्द है अंतर्यामी। और जिसके समान दूसरा न हो, अर्थात एक शब्द है अद्वितीय। और जो दिखाई न दे तो इसके लिए शब्द प्रयोग करेंगे एक शब्द अदृश्य। और जिसमें धैर्य न हो तो अधीर, उसके लिए एक शब्द होगा अधीर। और जो कभी नष्ट न हो तो इसके लिए शब्द प्रयोग होगा अनश्वर। और बिना नियम के होने वाला अर्थात अनियमित, बिना नियम के होने वाला। और जो ज़रूरी हो अनिवार्य। और जो कभी न मरे अमर। और आम का बाग अमराई। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और इसके अतिरिक्त यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं हम लोगों ने उसका उदाहरण भी देखा। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि बहुत सारे यहाँ उदाहरण दिए गए हैं, तो कुछ उदाहरण हम लोगों ने पढ़ भी लिया है जिससे कि ये समझ में आ गया है कि ये अनेकार्थक शब्द के अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कैसे प्रयोग किए जाते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि श्रुति श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द। यहाँ पर श्रुति सम, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कि श्रुति मतलब सुनने में, सम मतलब एक समान लगे, और लेकिन भिन्नार्थक शब्द हो, उसके अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं। तो ऐसे शब्द जो देखने में एक जैसे लगते हैं परंतु जिनके अर्थ भिन्न भिन्न होते हैं, समरूपी भिन्नार्थक शब्द कहलाते हैं।
तो यहाँ पे हम लोग कुछ उदाहरण देखेंगे उसका, जैसे अनल अग्नि, अनिल वायु। अनल और अनिल ये बहुत कुछ सुनने में समान लगते हैं, लेकिन अनल का मतलब होता है अग्नि और अनिल का अर्थ होता है वायु। अब इसी तरह से अन्न और अन्य। अन्न में, अन्न का अर्थ होता है अनाज और अन्य का अर्थ होता है दूसरा। इसी तरह से यहाँ पे जो है वो अली कहते हैं भ्रमर यानी भौरे को और अली कहते हैं सखी को। कुल यानी वंश और कूल मतलब किनारा। अपेक्षा अपेक्षा का अर्थ होता है इच्छा तुलना से, तुलना में, और उपेक्षा मतलब निरादर। और यानी तरफ, दिशा सूचक, और और मतलब तथा। और इसी तरह से अवधि शब्द है समय, और अवधि जो है वो भाषा है। तो इसमें थोड़ा सा मात्रा का अंतर है, एक में दीर्घ मात्रा लगी है और एक में ह्रस्व मात्रा लगी है। चालक चलाने वाला और चालाक मतलब चतुर। तो इस तरह से ये कई शब्द यहाँ पर हैं जिनके द्वारा हम लोगों ने सुनने में एक समान लगने वाले लेकिन अर्थ में भिन्न भिन्न ये शब्द हैं।